और रूस यूकरेन यूट से जुड़े हुई बड़ी खबर आपको बता दे जिसमें रूस की तरफ से एक वीडियो जारी किया गया है जिस विडियो का जिक्रियां पर किया जा रहा है डॉन बास इलाके का बताया जा रहा है जिसमें रूस के के अ-52 हिलिकॉप्टर से बंद आगे जा रही है और इसमें बताया ये गया है कि डॉन बास की सुरक्षा के लिए ये कारवाई की गई है तो समीन से लेकर आस्मान तक बस बंबारी हो रही है गोलाबारी हो रही है इस बीच रूस यूक्रेन महायूद से जुड़ी हुई बड़ी ख़बर आप तक पहुँचादे जिसमें यूक्रेन ने अमरिका से और हक्यार देने की बड़ी डिमांड रखी और असी के साथ इसमें इरान के शाहिद ड्रोन के खलाफ कारवाई के लिए यूक्रेन ने अमारिका के एक राम डिफेंस सिस्टम मांगे हैं यूक्रेन पर रूस का जबर्दस्त प्रहा यूक्रेन ने अमेरिका से मांगे हदिया इरान के ट्रोन से दहशत में यूक्रेन रूस और यूक्रेन के बीच जारी जान अब इतनी लंबी के चुकी है कि दोनों ही देश न जुकने को तयार है और नहीं पीचे हटने को ऐसे में रूस लगाता यूक्रेन पर हमला कर रहा है तो वहीं यूक्रेन भी उन हमलों का जवाब दे रहा है हर मोलचे पर घिर चुके रूस ने अपने जखीरे से जैसे ही एक हतक हतियार निकाला उसके बाद यूक्रेन के भोश उड़ गए इरान के शाहिद ड्रोन ने कीव में जिस तरह से पिछले महीने तबाही मचाई थी उसकी तस्वीरे आज भी यूक्रेन को डरा देती है फिरूस के पास अब भी भारी तादाद में इरान के शाहिद ड्रोन मौजूद है जिन से लड़ने के लिए यूक्रेन को नई तकनीव और जादा से जादा हतियारों की जरूनत है और यही वज़ा है कि यूक्रेन ने एक बार फैर अमेरिका के आगे हाथ फिला दिये है यूक्रेन ने रूस से बचाने के रिए बाइटन से गोहार लगाई है और मांग की है कि अमेरिका उसे और एए डिफेंस सिस्टम दे ताकि वो रूस का मुकाबला कर सके यूक्रेन भागा भागा अमेरिका के पास पहुच गया है और उसकी संसत के चेर्मेन ने सीनियर अमेरिकी संसतों से अपील कर डाली है कि जितना जल्दी हो सके अमेरिका यूक्रेन को एए डिफेंस सिस्टम दे नहीं तो पतेर यूक्रेन पर इरान के दिये गई ड्रोन ताक कर दुनिया के नक्षे से उसका नामनिशान मिटा देंगे क्योंकि इरान का बनाये गया शाहिद 136 ड्रोन यूक्रेन पर गिरा गिरा कर रूस ने उसका क्या हाल किया है उसकी तस्वीरे पूरी दुनिया ने देखी है शाहिद ड्रोन को हत्यार बना का है उस पहले ही यूक्रेन की राज़धानी कीव के बड़े हिस्से को अंधेरे में डुबा चुका है वो ड्रोन से यूक्रेन की पावर प्रांड को निशाना बना रहा है जिसकी वज़े से कीव के कई लाखों में बत्ती कुल हो गए क्रेन की सरकार ने लोगों से कीव खाली करने को कह दिया है यूक्रेन की पाव शाहिद वन थर्डी सिक्स ड्रोन का काम तमाम करने के लिए हाईटेक हत्यार नहीं है हाल ये है कि शाहिद वन थर्डी सिक्स ड्रोन को ट्रैक करने और उन पर हमला करने के लिए यूक्रेन को अपने फाइटर जेट काम पर लगाने पड़े है कई बार तो उसे शाहिद ड्रोन का मुकाबला करने के लिए कंधे पर रखका लाँच होने वाले एंटी टेंक हत्यारों से काम चलाना पड़ रहा है जब कि सितंबर में यूक्रेन की जंग का सीन पॉलटता हुआ दिखने लगा था पहले खार की फिर पूर में डॉनवास और उसके बाद तक्षुण में खेर सोन में जलिंस्की की सीना ने जिस तरह बाजी पल्टी उसे यूक्रेन की जीत लगवा पक्की दिखने लगी थी लेकिं तभी इरान के शायद वन थर्डी सिक्स ड्रोन ने जंग की मैदान में ऐसी धमाकिदार एंट्री मारी यूक्रेन धमाकों से ही तेहल उठा अब हालात इतनी तेजी से रूस के हक में बदलते जा रहे हैं कि यूक्रेन का साफ कहना है कि ये सोचने का वक्त नहीं है इसलिए अमेरिका तुरंट उसे एयर डिफेंस सिस्टम मोहिया कराए जबकि अमेरिका न कुछ दिन पहले ही रूस की मिसाइलों और रॉकेटों को मकाबला करने के लिए यूक्रेन को नैसाफ्स जैसा एड़वांस एयर डिफेंस सिस्टम डिलीवर किया है लेकिन यूक्रेन का उससे बेट नहीं भर रहा है यूक्रेन ने अमेरिका की सीरेम के अंदर ही रेडार फिट है जिसके खत्रे को भाबते ही सीरेम में लगी पड़ी सी रैपिट फायर गुर्ण काम पर लग जाती है फिर एक मिनिट में धाला धार साड़ी चार अजार राउंड फायर होते हैं जिस से सामने चाहें मिसाईल हो रॉकेट हो या फिर तोप क गोले तुश्मन का हर वार खाली चला जाता है शाहिद ड्रोन वैसे तो धीमी रवतार से उड़ता है जिससे उसका मुकाबला करने के लिए सामने वाले के पास तोड़ा बहुत वक्त होता है लेकिन चक कर ये है कि वो उड़ते उड़ते अपना रास्ता बदल लेता है इस वज़े से यूक्रेन को इरान के बनाए ड्रोन से निवटने में दिक्कत हो रही है और उसे एक बाद फैर अमेरिका का मूद दाकना पड़ रहा है यूक्रेन शाहिद ड्रोन से इस कदर तंगा चुका है कि अब उसने रूस के ड्रोन के जखीरे को ही खत्म करने की कदम खाली है जलन्सकी का टार्गेट अब यूक्रेन की तरफ आस्मान से आते शाहिद ड्रोन ही नहीं है बल्कि वो रूस के कब्से वाले अलाकों के अंदर रखे शाहिद 136 ड्रोन के स्टॉक को ही उड़ाने की फिराक में है ताकि न रहे पांस और न बजे बांसुरी इसके लिए यूक्रेन अमेरिका से ज्यादा रेंज की मिसाइल है भी मांग रहा है